नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों आपको पता ही है कि मैं डेली हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोज अपने चैनल पे डालता हूं। अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि घर के plinth beam की आखिर ऊंचाई कितनी होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा ये है plinth beam हमारा, ठीक है, ये सबसे पहला beam होता है, घर का सबसे पहले beam को plinth beam बोलते हैं। जनरली इसके height को लेकर के बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि इसकी height कितनी ज़्यादा रखी जाए। अगर बहुत ज़्यादा height रखते हैं तो फिर आपको ब्रिक वर्क भी उतना ही ज़्यादा करवाना पड़ता है और घर का आपका height जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और plinth beam ही डिसाइड करता है कि आपके घर का जो फाइनल height होगा वो कितना होगा। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इसकी height रखी जाती है और इसकी height कितनी रखी जाए, सबसे अच्छा तरीका है आप अपने घर के पास वाले रोड को देखिए, उसमें नाली बनी हुई है या नहीं, इस चीज़ को देखिए। दोस्तों plinth beam का काम क्या है, जितने भी हमारे पिलर हैं जो लोड डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो plinth beam को ही डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। हमारा plinth beam जो है वो एब्जॉर्ब करता है लोड को और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है पूरे beam में, ताकि हमारा घर का जो लोड है वो बिल्कुल स्टेबल बना रहे और घर जो है वो कोलैप्स ना करे। दोस्तों अब बात आती है कि हम किस तरह से जो है वो कहाँ से रेफरेंस ले कि plinth beam का ऊंचाई कितना रखा जाए। दोस्तों अगर आपके एरिए में अगर रोड बना हुआ है फिर तो आपकी ये परेशानी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, क्योंकि इसकी ऊंचाई जो है वो रोड से हमेशा ऊपर रखनी चाहिए। अब कितनी ऊपर रखनी चाहिए ये भी इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर रोड आपके घर के एरिया जहाँ भी है वहाँ पर रोड नहीं बना हुआ है तो आपको ये भी ध्यान देना होगा कि आपका किस तरह का एरिया है। जैसे इस तरह के एरियाज में सिंपली जो होता है वो पीसीसी रोड बनाए जाते हैं, प्लेन कंक्रीट सीमेंट वाला रोड जो है वो आपको देखने को मिलते हैं और उसके ऊंचाई के अनुपात में ही आपको plinth beam की ऊंचाई देनी है, ताकि, और रोड ऐसा नहीं है कि एक बार बन गया तो वो हमेशा सालों साल चलता रहेगा। रोड की रिपेयरिंग भी होती है, अलग से ऊपर परत भी चढ़ाई जाती है, लेकिन हमारा घर तो एक बार बन जाता है, उसके बाद इसकी height को आप बढ़ा नहीं सकते हो। अगर आप plinth beam पहले तल्ले पे बहुत ज़्यादा नीचे दे दिए, रोड सालों साल बनते बनते ऊपर आ गया, तो आपका पहला फ्लोर ही पूरी तरीके से जो है वो काम लायक नहीं रहता है, क्योंकि बरसात के सीजन में उनमें पानी घुस जाता है। क्योंकि रोड ऊंचा रहेगा, आपका घर का plinth level नीचे रहेगा, गेट नीचे रहेगा, तो जाहिर सी बात है पानी उसमें घुसेगी ही।
तो जो अभी स्टैंडर्ड साइज मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, कम से कम मैं बता रहा हूँ, अगर आपके एरिया में रोड नहीं बना हुआ है, अगर रोड नहीं बना हुआ है तो कम से कम तीन फीट ऊंचाई रहना चाहिए आपका plinth beam का। जी हाँ फ्रेंड्स, तीन फीट। शुरू में थोड़ा सा खर्चा लगेगा ब्रिक वर्क वगैरह में, लेकिन आगे चल के ये आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। अपने घर का लेवल को रोड से कम से कम तीन फीट ऊंचा रखें, ताकि साल दर साल जो भी हमारा रोड बने उसमें हमारे घर के जो height है उसको कोई भी दिक्कत ना हो और हमारा घर जो है वो सेफ रहे बरसात के सीजन में। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार।